कैसे हैं आप सभी? आप सभी का बच्चों स्वागत है Manishometry पर। जो Manishometry चैनल है वो आपको लगातार सुपर बैच जो UPP का है उसकी क्लासेज आपको प्रोवाइड करवा रहा है निःशुल्क। आप पढ़ते रहिए, आपके पेपर तक आपके सिलेबस की पूरी मैथ्स कवर कराई जाएगी इस चैनल पर, है ना। बस रोज़ का रोज़ पढ़ते रहिए, मैथ्स की जिम्मेदारी हम हम पर है और आप उस उतना ही पढ़िए जो हम पढ़ा रहे हैं, वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो आज हमारा profit loss का दूसरी क्लास है आज हमारी। इसको देखना है कैसे कौन कौन क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले पहला क्वेश्चन है, ध्यान से समझना, अच्छे क्वेश्चन है आज वाले। कहता है एक दुकानदार चार सौ रुपया प्रति केजी के रेट से तेईस किलोग्राम सेब खरीद कर लाता है। वो ध्यान से पढ़ना, ऐसे क्वेश्चन है आज वाले। उसमें से आधे बीस परसेंट लाभ पर बेच देता है और शेष को दस परसेंट हानि पर बेचता है। उसका कुल लाभ परसेंट, देखो अब यहाँ पर नियम लिखो, की ऑफ मैथ्स क्या है। आज का जो की ऑफ मैथ्स है बच्चों, ये ऐसे क्वेश्चंस के लिए है और क्या है समझो ध्यान से। ये अगर हमको कभी भी परसेंटेज में आंसर निकालना है, किसमें निकालना है, प्रतिशत में आंसर निकालना है। अगर हमसे क्वेश्चन में कहता है कि परसेंटेज में बताओ कि कुल कितना परसेंट प्रॉफिट या लॉस हुआ है, तो कभी भी फिक्स वैल्यू का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कभी भी इन फिक्स वैल्यू का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लिख लो फटाफट कि फिक्स वैल्यू का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो करना क्या चाहिए, ये जो बोलता है, क्या बोलता है, आधे। आधे का मतलब क्या होता है बच्चों, आधा मतलब वन बाई टू, ऐसा लिख लो। और कहता है ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर, प्रॉफिट बोले तो इसको ट्वेंटी से इंटू करो परसेंट से, और प्रॉफिट कहता है तो पहले प्लस लगा लो ऐसे। और शेष, शेष अच्छा आधा हो गया तो आधी तो बचा शेष, तो वन बाई टू हो गया। शेष को बोला है दस परसेंट हानि पर, देखो हानि पर, तो हमने देखो माइनस लगा दिया पहले ही। इसका मतलब समझ जाओ कि अगर लॉस होगा तो पहले क्या लगेगा, माइनस लगेगा, इंटू कितना, दस। इतना सा काम करना है, पेपर में आएगा, इसको लगा जरूर लेना, बस इसको इंटू ऐसे करना, काट देना, पाँच आएगा, यहाँ दस आया माइनस पाँच, कुल कितना फायदा हुआ, पाँच परसेंट। अब हिसाब किताब लगाओगे तो भी आंसर पाँच परसेंट प्रॉफिट ही आएगा। अगर आप इसमें सोचो कि हम हिसाब किताब लगा लें पूरा तो भी इतना ही आंसर आने वाला है। क्यों, अगर चार सौ रुपये पर केजी है और तेईस किलोग्राम आप इसको इंटू करोगे, है ना, तो पूरा सीपी आएगा, फिर उसका आधा बीस परसेंट लाभ पर बेचोगे, फिर आधा जो आएगा उसको दस परसेंट हानि पर फिर निकालोगे तो आपका पाँच परसेंट प्रॉफिट ही आने वाला है। इसलिए एग्जाम में इस तरह सवाल लगाना, जो तरीका हमने ये बताया है। One by two twenty percent profit है और one by two ten percent loss है। आते हैं दूसरे सवाल पर। अब कोशिश करिएगा, यहाँ भी उसका कुल लाभ या हानि परसेंट ही पूछता है और आपसे परसेंटेज में ही पूछेगा, ध्यान रखिएगा। तो ऐसे देखो 11 केजी अमरूद खरीद कर लाता है उसमें 40 परसेंट को बेचता है 10 परसेंट लाभ पर। अब कितने में लाता है यहाँ नहीं दिया है, तो आपको कुछ रेट मान, मानना पड़ेगा। किसी भी रेट पर आंसर सेम आएगा, कोई भी रेट आप मान लो, सब पर सेम आंसर आने वाला है। इसलिए क्वेश्चन जो है वहाँ देते नहीं है। एक ग्राहक जो है इलेवन के जी अमरूद खरीद के लाता है, कितने में लाता है वहाँ बच्चा ढूंढता है। बेसिक वाले बच्चे क्या करते हैं वहाँ पर इसको ढूंढते हैं कितना, यहाँ तो है ही नहीं भाई उसका सीपी, लेकिन वहाँ इसकी ज़रूरत ही नहीं होती है क्योंकि कांस्टेंट वैल्यू होती है। तो ध्यान से क्या करोगे यहाँ पेपर में कि 40 परसेंट को बदलना सीखो, इसको दो बटा पाँच कहते हैं, दो बटा पाँच, और टेन परसेंट प्रॉफिट है, इंटू करो टेन, और प्रॉफिट अगर बोला है तो पहले क्या लिखेंगे, प्लस। अब शेष कितना बचा, शेष बचा थ्री बाई फाइव। शेष कितना बचा, थ्री बाई फाइव। शेष को बेचता है ट्वेंटी परसेंट हानि पर, तो इंटू ट्वेंटी कर लो। ट्वेंटी परसेंट हानि मतलब बाहर माइनस लगेगा, ध्यान रख, बस इतना ध्यान दे लो आज कि अगर प्रॉफिट है तो प्लस और लॉस है तो माइनस, इतना ध्यान दे लो। और ऐसे क्वेश्चन अगर एग्जाम में कोई भी एक क्वेश्चन आ जाता है, दो लाइन का हो चाहे चार लाइन का हो, आप तुरंत लगाना उसको। फिर कितना आएगा, चार, तो यहाँ कितना आएगा, दो, है ना। तो प्लस का चार परसेंट माइनस का कितना, चार तिया बारह परसेंट, तो आया कुल माइनस का आठ परसेंट। माइनस का मतलब होता है बच्चों लॉस, हानि होता है, तो मतलब आठ परसेंट क्या हो गई, हानि हो गई। आया समझ में? हमें लगता है सबको समझ में आ गया होगा। आप इसको मान के लगाते तो बहुत लंबा जाता है। ग्यारह के जी है, आप मानते वन के जी का सीपी मानना पड़ता, वन के जी का सीपी मान लो एक्स रुपये मानते तो सीपी कितना, पूरा पैसा कितना आता, ग्यारह एक्स आता। अब उसमें से निकालते चालीस परसेंट, फिर उसको बेचते, फिर कैलकुलेशन में फंस जाते आप। तो ये रास्ता आपके लिए सही नहीं है, रास्ता आपके लिए सबसे सही ये वाला है, इसी को समझो। एक और लगा लो, चार पांच प्रैक्टिस कर लोगे खुद ही हो जाएगा। देखो, एक कपड़ा व्यापारी कुछ मीटर कपड़े खरीद कर लाता है। देखो इसमें कुछ लाता है, कितने लाता है पता ही नहीं है, तो इसी को एक्स मानना पड़ता है एग्जाम में अगर बेसिक आप लगाते हो। लेकिन हर कितना भी मीटर आप मान लीजिए, सौ मीटर, बीस मीटर, हजार मीटर, सब में सेम आंसर आने वाला है, इसलिए सब कांस्टेंट रहता है। तो क्या करोगे, उसने जो ये बोला है उसमें से कितना, आधा किस पे बेचता है, सीपी पर बेचता है, तो बस इसको नेट कर लो। अगर कभी हम सीपी पर बेचते हैं, किस पर बेचते हैं, सीपी पर, तो यहाँ पर होता है जीरो परसेंट profit loss. कितना होता है, जीरो परसेंट प्रॉफिट या लॉस जो भी होगा जीरो परसेंट होगा। अगर उसको हम फेंक देते हैं, अगर वो सड़ गया, अगर वो क्या हो गया, अगर वो चीज़ सड़ गई, सड़ गई मतलब सौ परसेंट लॉस हो गया, ये ध्यान रखना। और लिखो, अगर मान लो उसको हम दुगने पर बेच रहे हैं, किस पे बेच रहे हैं, दुगने पर बेच रहे हैं, मतलब दो सौ, सौ परसेंट की चीज़ें कितने बेच रहे हैं, दुगने पर, तो सौ परसेंट का प्रॉफिट है। सौ पर क्या क्या है, प्रॉफिट है। अगर तिगुने पर बेच रहे हैं, तीन गुने पर बेच रहे हैं, तो तीन गुने मतलब क्या हुआ, दो सौ परसेंट का प्रॉफिट है। आधे पर बेच रहे हैं, आधे पर बेच रहे हैं मतलब आधे पर बेचें तो फिफ्टी परसेंट लॉस है, ऐसे आधे पर बेच रहे हैं मतलब सौ की चीज़ है पचास की बेच रहे हैं। अब यहाँ लगाओ, देखो आधे को मतलब एक बटा दो को, सीपी मतलब कितना, जीरो।
यही पढ़ना है तुम्हें। अगर सीपी पर बेचेगा क्रय मूल्य पर तो जीरो परसेंट प्रॉफिट या लॉस होगा। पर बेचता है आधे के आधे मतलब एक बटा चार, एक बटा चार, बीस परसेंट प्रॉफिट मतलब प्लस बीस कर लो यहाँ पे, बीस परसेंट प्रॉफिट बोला है, और शेष एक चौथाई ही बचा, तो एक चौथाई को किस पे बेच रहा है, दस परसेंट हानि पर बेचता है। गुणे कर दो, दस परसेंट हानि है तो क्या लगाओगे पहले, माइनस लगाओगे। क्या लगाओगे पहले, माइनस लगाओगे पहले, ये लगेगा माइनस। अब देखो ये तो जीरो हो गया पूरा, ये तो क्या हो गया जीरो, चार से काटो कितना हो गया पाँच, यहाँ पे जो है चार से काटो कितना हो गया ढाई, तो क्या करेंगे पाँच में से ढाई माइनस कर देंगे तो आंसर आएगा two point five percent plus में आ रहा है तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। टू पॉइंट फाइव परसेंट क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। आई बात समझ में? तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, तुरंत लगा देना, एक छोटा सा सोल्यूशन है, परेशान होना नहीं है, यही है की ऑफ Maths Manish सर का, है ना। अब देखो एक व्यापारी 100 किलोग्राम अनाज, ये नौ रुपया पर केजी, कोई मतलब नहीं, अगर आपसे परसेंट में पूछ रहा है लाभ प्रतिशत होगा, लाभ प्रतिशत होगा, अगर लाभ प्रतिशत आपसे पूछा है तो आपको इन रुपयों से कोई मतलब नहीं है, बस इसको मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ, इस चीज़ को आपको सीखना है। कहता है उसमें से 40 केजी, लेकिन इसको ध्यान देना, अब उसने परसेंट नहीं दिया, उसने मात्रा किसमें से, 100 में से, तो एक रेशियो बना लो, 40 केजी किसमें से, 100, तो 40 केजी किसमें से, 100 में से, ऐसे लिख लो, 40 बटा कितना, 100, 40 में 40 केजी किसमें से, 100 में से, किस पे बेच रहा है, 10% प्रॉफिट पर, इंटू कितना कर दो, 10, प्रॉफिट है तो प्लस। अब कहता है शेष को कितने पर बेचे, शेष कितना बचा, 60 केजी बचा, बटा कितना, 100, कितने पर बेचे, तो यही एक्स मान लिया करो, बराबर कुल कितना लाभ बोला है, 30% का लाभ बोला है, बराबर 30 कर लो, ऐसे करना है। हमें दूसरा वाला नहीं पता है, उसको एक्स मान लो। 60 क्यों हुआ, क्योंकि 100 केजी टोटल है, उसमें से 40 केजी पहले बेच चुका है, कितना बचा है 60, और बराबर कुल प्रॉफिट कितना चाहिए बच्चों, 30% चाहिए। अब देखो यहाँ नीचे 100 कॉमन है, ऊपर कितना हो गया 400 प्लस साठ एक्स बराबर कितना हो जाएगा, 3000 हो जाएगा। अब यहाँ साठ एक्स कितना आएगा, 400 घटा दो तो 2600 आएगा, ये कैंसिल कर दो तो एक्स बराबर आएगा दो से दो तीन छः, एक सौ तीस, तो एक सौ तीस बटा कितना तीन, कितना आंसर आया तीन चौक बारह, एक तीन तीन नौ, एक तैतालीस सही एक बटा तीन परसेंट आंसर। इसी तरीके से आप उत्तर निकाल पाओगे सबसे पहले, ये ध्यान रखिएगा। आप बहुत सारे तरीके लगा लो, लेकिन सबसे बच्चों बेहतरीन तरीका ये वाला है, इसी को लगाइए। और एग्जाम में एक क्वेश्चन आए अगर तो आप बिल्कुल इसको ऐसे लगा लेना, कभी नहीं फंसोगे आप, है ना। चलो अब जो है एक क्वेश्चन और लगा लो ऐसा ही।
तो यहाँ पर जो सवाल है, तनवीर किसी वस्तु को 20% लाभ पर बेचता है, यदि वह इसे 50 रुपये कम में खरीदा होता और 50 रुपये कम में ही बेचा होता तो 30% का लाभ होता, तो क्रय मूल्य ज्ञात करो। अब जानते हो, देखो टॉपिक क्या है, ये क्वेश्चन कौन सा है, ध्यान समझना। ये है, लिखो, नोट करके लिखो फटाफट। ये है तुम्हारा सवाल कि जब, जब क्रय मूल्य मतलब सीपी, जब क्रय मूल्य व विक्रय मूल्य व विक्रय मूल्य दोनों को कम करते हैं, विक्रय मूल्य दोनों को कम करते हैं, दोनों को समान रूप से कम करते हैं, समान रूप से कम करते हैं, कम करते हैं, तो क्या होता है? तो उस केस में बच्चों होता यह है कि हम बाद वाला प्रॉफिट लेते हैं, बाद वाला प्रॉफिट लिखो, बाद वाला प्रॉफिट परसेंट लेते हैं, बाद वाला प्रॉफिट परसेंट लेते हैं, अपान अंतर लेते हैं दोनों का, और गुणे रुपए में जो अंतर होता है उसे लेते हैं। कितना सिंपल सा ये फॉर्मूला है, इसको बोलते हैं की ऑफ मैथ्स। मैं बार-बार समझा रहा हूँ कि आपकी मैथ्स अब अच्छी हो जाएगी, बस मेरे तरीके आप समझते रहो, और यही दुनिया में तरीके होते हैं। तो क्या करोगे, और बहुत स्लो इसलिए पढ़ा रहे हैं कि आपकी मैथ्स तैयार हो जाए। इसमें देखो कितना प्रॉफिट है, 30% है बाद में, तो इसके हिसाब से हम 30 लिखेंगे ऊपर। पहले कितना प्रॉफिट था, 20 था, अब कितना है, 30 है। कितना अंतर है, 10 का अंतर है। कितना अंतर है, 10। नीचे क्या लिखेंगे, अंतर। पहले कौन सा प्रॉफिट है, 20, बाद में कितना है, 30, दोनों का डिफरेंस कितना हुआ बच्चों, 10। अब देखो गुणे कितने रुपए हम कम ज़्यादा कर रहे हैं, दोनों में 50-50 रुपए कम कर रहे हैं, तो गुणे कर देंगे 50। ये कैंसिल कर दो, पाँच या पंद्रह, कितना आंसर आया, डेढ़ सौ रुपये आया। कितना आया, डेढ़ सौ। ये आंसर हो गया डेढ़ सौ। सिंपल सा सवाल, इतना लंबा सवाल, लेकिन हमारे की ऑफ मैथ्स से आप तुरंत कंप्लीट करके लगा दोगे, फटाक से लगा दोगे, और कमजोर से कमजोर बच्चा इसको लगा देगा, है ना। कैसे करना है, बाद वाला प्रॉफिट बटा अंतर, बस ध्यान रखना दोनों रुपए क्या होना चाहिए, समान। पेपर में तुम्हारे समान वाला ही आएगा, क्योंकि सीजल में अलग-अलग वाला आता है, है ना, ध्यान रखिएगा। अब इसको समझिएगा, तनवीर किसी वस्तु को 30% लाभ पर बेचता है, यदि वह इसे 120 रुपये कम में खरीदा होता और 120 रुपये कम में बेचा होता तो 50% का लाभ होता। पहले कितना लाभ है, 30, अब कितना है, 50, तो कितना लिखोगे ऊपर, 50%। कितना लिखोगे, परसेंट मत लगाओ, कट जाएगा वो। कितना डिफरेंस है, 20 का डिफरेंस है, इंटू कितने रुपए, 120। ये क्या निकल के आता है बच्चों, ये निकल के आता है क्रय मूल्य। क्या निकल के आता है, क्रय मूल्य निकल के आता है।
है ना, छः पंचे तीस। अब तो भैया सबका लगेगा। अच्छा अगर मान लो कभी बदल भी जाए, मान लो, तो आपकी मैथ्स अगर थोड़ी ठीक है तो समझो, अगर ये बदल भी जाए तो इसको रेशियो से लगा सकते हो। कभी पैसा अलग अलग भी हो सकता है, तो कैसे लगाएंगे, तीस परसेंट लाभ है तो दस से तीन बढ़ गया तेरह, और बाद में भी पचास परसेंट लाभ है मतलब दो से तीन हो गया, और एक सौ बीस रुपये ये, अब ये अलग अलग होता तो हम इसको जो पैसा यहाँ बोलता उसको लिख देते, और कैसे लगाते, क्रॉस मल्टीप्लाई करते इसको ऐसे। देखो तीस हो गया ये तुम्हारा, ये कितना हो गया तीस हो गया, ये कितना हो गया तीस हो गया, ये कितना हो गया तेरह दूनी छब्बीस हो गया। यहाँ हमको अंतर लेना होता है, क्या करना होता है, इसमें दोनों में अंतर लेते हैं, तीस और छब्बीस में अंतर कितना है, चार का अंतर है बराबर। यहाँ 120 देखो, 120 को दो से गुणा करोगे 240 आएगा और तीन से गुणा करोगे 360 आएगा, अंतर वो 120 ही आएगा। तो एक बराबर कितना आ जाएगा, एक बराबर तीस आ जाएगा। हमको सीपी तो ये वाला पहला वाला क्रय मूल्य, ये जो दस है ना, ये क्रय मूल्य है, तो दस का मान कितना आ जाएगा, तब भी वो तीन सौ आ जाएगा। ये तरीका शॉर्टकट हो गई, ये भी की ऑफ मैथ्स है, लेकिन ये पैसा अलग अलग हुआ तो आप भी ऐसे लगा लेना, बस यहाँ एक साइन होगा तो यहाँ अंतर होगा, वही नोट कर लो इस चीज़ को। और चिन्ह अलग अलग होगा, एक प्लस होगा दूसरा माइनस होगा, तो इंटू करके जोड़ देना, मतलब अपोजिट चिन्ह होगा, विपरीत चिन्ह होगा तो प्लस करेंगे, सेम चिन्ह होगा तो माइनस करेंगे। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, और कुछ नहीं होता है। देखो उधर फिर तनवीर वाला सवाल है, पहले कितना है, दस परसेंट की हानि पर बेचता है, यदि वह ऐसे एक सौ बीस रुपये अधिक में खरीदा होता और एक सौ बीस रुपये अधिक में बेचा होता तो पाँच परसेंट की हानि होती। देखो पहले कितनी हानि है, दस है, अब कितनी है, पाँच है, तो क्या लिखेंगे, पाँच ऊपर, डिफरेंस कितना है, पाँच का है, कितने रुपये, एक सौ बीस, तो कैंसिल, सीपी कितना आया, सीपी आया एक सौ बीस रुपया, कितना आया, एक सौ बीस। अब इसको रेशियो से लगाओ, या बहुत बेसिक लगाना है तो कैसे लगाते हैं, जो बच्चे कहते हैं ना हाय हमारा बेसिक सही हो जाता तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो आओ दिखाएं तो मैं बेसिक कैसे होता है। दस परसेंट हानि है तो अगर हम सीपी को मान लेते हैं सौ परसेंट मान लेते हैं तो एसपी हमारा हो जाएगा नाइन्टी परसेंट। अब ये तुम्हारा एक सौ बीस रुपये अधिक में खरीदा होता और एक सौ बीस रुपये अधिक में बेचा होता है ना, <coughs> तो सौ परसेंट प्लस कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया, ये एक सौ बीस हो गया, और नाइन्टी परसेंट भी जो है एक सौ बीस हो गया, तो पाँच परसेंट की हानि होती, मतलब ये उन्नीस बटा बीस होता, पाँच परसेंट हानि तब ये बराबर होता ऐसे। अब ब्रैकेट खोलेंगे तो बीस पंचे सौ उन्नीस पच्चे पंचानवे, बस कैलकुलेशन देखो स्टार्ट हो गया। प्लस यहाँ हल करेंगे बीस से काटेंगे तो छः बार जाएगा और छः उन्नीस पच्चे उन्नीस का एक सौ चौदह है ना, ये बनेगा बराबर कितना आएगा, नाइन्टी परसेंट आएगा और प्लस कितना आएगा, एक सौ बीस आएगा तुम्हारा ये। तो ये तो तुम्हारा माइनस में चला जाएगा, नाइन्टी परसेंट, ये पाँच परसेंट इधर आएगा तो इधर तुम्हारा एक सौ बीस और चौदह एक सौ छः आएगा, यहाँ तुम्हारा कितना आएगा, छः। तो यहाँ पे सौ परसेंट जब निकालेंगे उसे माइनस में आएगा, सीपी माइनस में नहीं होता है, बीस आंसर वही तुम्हारा एक सौ बीस ही आएगा, पर निगेटिव आंसर आ रहा है। कैसा आ रहा है, निगेटिव। कोई बात नहीं, तरीका सही है, आपको लगाना ऐसे ही है, है ना। यहाँ पर तुम्हारा लॉस ना होकर के ये प्रॉफिट हो जाएगा, दस परसेंट लॉस है तो यहाँ या ज़्यादा हो जाएगा, पंद्रह परसेंट करना पड़ेगा प्रॉफिट, यहाँ पंद्रह कर लो, कितना कर लो, पंद्रह। तो पंद्रह करते हैं तो या बीस परसेंट कर लो, कितना कर लो यहाँ, बीस परसेंट लॉस कर लो, लॉस कम नहीं बढ़ जाएगा लॉस, तो बीस परसेंट लॉस करेंगे तभी वैल्यू, अब देखो बीस परसेंट लॉस करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे सौ परसेंट हो जाएगा, माइनस एक सौ प्लस एक सौ बीस है ना, तो बीस परसेंट लॉस करोगे तो छः बटा पाँच हो जाएगा यहाँ, सॉरी चार बटा पाँच, कितना हो जाएगा ये तुम्हारा चार बटा पाँच हो जाएगा, ये तुम्हारा चार बटा पाँच। तब ब्रैकेट क्या बनेगा, बीस को, तब ये अस्सी परसेंट जाएगा और ये तुम्हारा पाँच से काटोगे बारह चौक अड़तालीस, ये तुम्हारा अड़तालीस आएगा, तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, है ना। नब्बे लाओगे तो माइनस तो हल हो जाएगा। तो लेकिन इसका तरीका मेन समझ लो, बेसिक ऐसे लगाते हैं, निगेटिव पॉजिटिव देख लेंगे बाद में। मेन है कॉन्सेप्ट, तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्या है, बाद वाला ऊपर लिखा जाएगा, डिफरेंस नीचे कोई भी सवाल होगा समान होगा, बाकी रेशियो से लगा देना। यहाँ पर निगेटिव पॉजिटिव क्वेश्चन सेट हो जाएगा, अपने आप सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं उसमें, तरीका आपको आना चाहिए। ये देखो, एक व्यापारी दो वस्तुएं, ये जो टाइप है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टाइप लिखो नोट करके। जब कुल सीपी दिया होता है, जब कुल क्रय मूल्य दिया हो, क्या दिया हो, क्रय मूल्य दिया हो, और प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट दिया हो, दिया हो, तो क्या करते हैं, इसमें एलिगेशन लगा देते हैं। इसमें क्या लगा देते हैं, इसमें एलिगेशन लगाते हैं, तो सदैव, तो ये बेसिक है समझो इसको, तो सदैव सीपी मतलब क्रय मूल्य का रेशियो मिलता है, तो सदैव क्रय मूल्य का रेशियो मिलता है, ये ध्यान रखना बस, रेशियो मिलता है। इसको नोट कर लो, एग्जाम में काम आएगा फटाफट। क्रय मूल्य का रेशियो मिलता है। और देखो क्या करना चाहिए, क्या क्या उठाना डाटा। कुल सीपी कितना है 600, इसको लिख दो कहीं साइड में ऊपर 600 रुपया, ठीक। अब कहता है कि 6% लाभ पर बेचता है पहले को, तो लिख लो 6% लाभ, ऐसे लगा लो। पेपर में सीधे ऐसे मिलेगा, बिल्कुल लगा देना, जो कह रहे हैं मान जाओ, मान जाओ मेरी बात। दूसरी को 10% लाभ पर, इसको ऐसे 10% लाभ कर दो इस तरह, और कुल मिलाकर 9% लाभ है, इसको बीच में लिख लो ऐसे। अगर ये रुपये में दिया होता तो इसको हम परसेंटेज में बदल लेते, किस पे, सीपी पर निकाल लेते कितना परसेंट लाभ है अगर रुपया दिया होता। इसमें एलिगेशन लगा दो, ये अंतर ले लो, 10 है ये 9 है तो एक बचा, ये भी लाभ है तो यहाँ पर एक।
अलग अलग चिन्ह होता तो प्लस हो जाता, सेम चिन्ह है तो माइनस। यहाँ कितना हुआ तीन, तो रेशियो क्या बना तुम्हारा, एक और तीन का रेशियो बना। मतलब ये किसका रेशियो है, ये मैंने कहा ये क्रय मूल्य का रेशियो आता है, मतलब ये तीन एक चार की वैल्यू है। चार का मान कितना दिया है 600, तो एक का मान क्या होगा 150। हमसे पूछा था कि 6% लाभ पर बेची गई, 6 वाला पहला वाला पूछा है, एक का मान ही पूछा है, तो यही 150 हो जाएगा। यही तरीका रट लो, दिमाग में उठा लो और एग्जाम में जरूर कर देना, और कोई तरीका मत लगाना, सीधे एलिगेशन लगाना और सीधा रेशियो क्रय मूल्य का होता है, ध्यान रखना, तुरंत उत्तर आ जाएगा। चलो इसके बाद बच्चों इस सेम सवाल अगला देखो, कुल सीपी कितना है पंद्रह सौ रुपया है। देखो सड़क कितने बेच रहा है, चार परसेंट लाभ पर बेचता है, तो चार परसेंट लाभ हो गया, प्लस हो गया। पैन को एक परसेंट हान पर बेचता है, तो एक परसेंट हान मतलब माइनस हो गया। कुल मिलाकर दो परसेंट की हान होती है। देखो ये हान हो गई। अब देखो अंतर कैसे लेंगे, यहाँ सेम चिन्ह है तो वन अंतर हो जाएगा, यहाँ अलग अलग चिन्ह एक माइनस है और एक प्लस है तो जुड़ जाएगा छः, तो रेशियो क्या बनेगा एक और छः, छः एक सात का मान कितना है, सात का मान है पंद्रह, सात का मान कितना है पंद्रह। तो हमसे बोला है शर्ट, शर्ट कौन है, पहला वाला शर्ट है, तो शर्ट पहला मतलब एक का मान चाहिए, तो आ जाएगा पंद्रह सौ बटा सात, कितना आ जाएगा पंद्रह सौ बटा सात। इसको हल कर लेना, यही आंसर आएगा इस तरह। बस सेम चिन्ह होगा तो माइनस करेंगे, अलग अलग चिन्ह होगा तो प्लस करेंगे। इस चीज़ को आपको सिखाना है मुझे। अब देखो ये सवाल फिर समझो, एक कपड़ा व्यापारी शर्ट तथा पैंट पंद्रह सौ में लाता है और वह शर्ट को चार परसेंट लाभ पर बेचता, पैंट को एक परसेंट हान पर, कुल मिलाकर उसे दो परसेंट की हान होती है। ये भी सेम वैसे ही सवाल था, चार परसेंट हो गया, मतलब वही सवाल फिर से कॉपी हो गया, दो परसेंट हान, सेम सवाल है। यहाँ कितना बना एक, यहाँ कितना बना दो, नहीं ये सेम नहीं है, यहाँ चार दो छः, तो छः एक सात, वही सेम सवाल बन गया। देखो अगला सवाल देखो, ये लास्ट सवाल है, किसी वस्तु को नौ परसेंट लाभ पर बेचा जाता है, यदि इसे एक सौ तीस रुपये कम में बेचा होता तो चार परसेंट की हानि होती क्रय मूल्य। अब देखो मैंने कहा था पहले नौ परसेंट क्या है लाभ है, और फिर क्या है चार परसेंट की हानि है, अलग अलग है, माइनस कर दो, नौ चार कितना हो गया, नौ चार हो गया तेरह, तेरह का मान कितना हो गया एक सौ तीस हो गया, तो एक का मान कितना हो गया, एक का मान हो गया दस, हमसे सीपी पूछा है सौ परसेंट कितना आ जाएगा, एक हज़ार आ जाएगा। अब हम आपको बताएंगे, इसके बाद जो हम आपको सिखाने वाले हैं वो सिखाने वाले हैं डिस्काउंट। क्या सिखाने वाले हैं, एक सवाल आपका डिस्काउंट से पूछेगा जरूर, एक सवाल डिस्काउंट से आएगा। डिस्काउंट जो होता है वो लगातार होता है, बहुत ध्यान सुनना, क्या होता है लगातार होता है, और जब कुछ लगातार होती है वहाँ क्रम होता है, जहाँ क्रम होता है वहाँ रेशियो बनता है। देखो कितनी सिंपल चीज़ें जुड़ती जा रही है। और रेशियो कौन सा लेते हैं, अंतिम रेशियो लेते हैं और इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। बस ये मैथमेटिक्स आपको सीखनी है। चलो देखो कैसे, जैसे हम आपसे कहें कि टेन परसेंट एंड ट्वेंटी परसेंट का सिंगल डिस्काउंट क्या होगा, सिंगल डिस्काउंट क्या होगा ये पूछता है। सिंगल डिस्काउंट क्या होता है, टेन परसेंट और ट्वेंटी परसेंट का सिंगल डिस्काउंट क्या होगा। अब देखो दो रास्ता है, दो नहीं इसके तीन रास्ते आपको बताते हैं पेपर में कैसे करोगे। अगर तुरंत आंसर देना है तो एक फॉर्मूला दो के लिए याद कर लो, plus minus plus minus x, ये फॉर्मूला जो होता है प्लस माइनस वाई और प्लस माइनस एक्स वाई बटा सौ, इस तो हर जगह काम आता है। तो पहले दस परसेंट डिस्काउंट है तो माइनस दस हो जाएगा, फिर बीस डिस्काउंट है माइनस बीस हो जाएगा, दोनों का इंटू प्लस हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और इंटू दस गुणे बीस और बटा सौ कर देंगे तो यहाँ पर ये कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस का तीस होगा, ये प्लस का दो आएगा तो आएगा तुम्हारा माइनस का अट्ठाईस परसेंट, और जो माइनस कहता है डिस्काउंट तो आ गया अट्ठाईस परसेंट। क्लियर है? दूसरा रास्ता कहता है इसको सौ परसेंट पे लेके चलो भाई, पहला दस परसेंट डिस्काउंट कर दिया तो ये आया नब्बे परसेंट, सबको समझ में आ रहा होगा। दोबारा हमने इसको बीस परसेंट घटा दिया, मतलब अठारह घटा दिया, तो ये हमारा आ गया तुम्हारा कितना, नब्बे में अठारह घटा बहत्तर आ गया, बहत्तर परसेंट, मतलब ये दस और ये अठारह दोनों जोड़ दो, अट्ठाईस चाहे ऐसे जोड़ लो चाहे सौ में से बहत्तर माइनस कर दो तो अट्ठाईस परसेंट आ गया। और तीसरा आ गया रेशियो से दस परसेंट को हम बोलते हैं एक बटा दस बच्चों, दस में एक गया तो आया नौ बटा दस। ये रेशियो जो बनता है वो एम आर पी नीचे होता है और एस पी ऊपर होता है, इतना ध्यान रखना है। और बीस परसेंट डिस्काउंट है तो एक बटा पाँच होता है, इसका मान कितना होता है एक बटा पाँच, आफ्टर डिस्काउंट वो वैल्यू हो जाएगी फोर बटा फाइव। अब दो दूनी चार हो गया, दो पंचे दस हो गया, अठारह बटा पच्चीस हो गया, अठारह बटा पच्चीस। ये कौन सा है, ये मैं बोलूँगा फिर से वही एम आर पी है, और ये बच्चों क्या है, ये है एस पी। पच्चीस से अठारह हो गया, कितना डिस्काउंट हो गया, पच्चीस अठारह दो पाँच दो सात हो गया। लेकिन हमें इसको परसेंट में निकालना है तो गुणा सौ कर देंगे, पच्चीस चौको सौ, सात चौक अट्ठाईस परसेंट, ये आपका आंसर आ जाएगा ऐसे ट्वेंटी एट परसेंट। आई बात समझ में? तो डिस्काउंट की कहानी ऐसे चलती है। अब मैं एक क्वेश्चन और लेता हूँ। जैसे मान लो आपसे कहता है, बहुत ध्यान से समझना, जैसे मान लो आपसे कहता है seventeen percent and twenty nine percent का एकल बट्टा ज्ञात करो। सिंगल डिस्काउंट को हिंदी में कहते हैं एकल बट्टा, ये आपको निकालना था। तो आप क्या करोगे, तुरंत माइनस सत्रह, तुरंत क्या करो माइनस वन, सबसे सही तरीका दो के लिए इफेक्टिव ही होता है। अब ये सत्रह गुणे उनतीस का पहाड़ा बढ़िया करना, कोई दिक्कत नहीं, कर लोगे वैसे तो दोनों जुड़ जाएगा, नौ सात सोलह, दो एक तीन एक चार, माइनस छियालीस ये प्लस हो जाएगा, तो सत्रह इसका इंटू करोगे तो सत्रह नमिया कितना होता है, एक सौ तिरपन होता है, कैरी कितना पंद्रह हो गया, सत्रह दूनी चौंतीस, और चौंतीस और पंद्रह का जोड़ोगे चौंतीस दस चवालीस और पाँच उनचास, ये चार सौ तिरानवे, तो four point nine three percent आएगा ये।
अब ये छियालीस है, सत्रह उनतीस का देखो, या तो ऐसे इंटू कर लिया करो, सत्रह गुणे उनतीस है, इसको तीस माइनस एक कह सकते हो, सत्रह तीन इक्यावन, पाँच सौ दस में से सत्रह माइनस कर दो तो पाँच सौ दस में से सत्रह माइनस करोगे दस का सात चार सौ तिरानवे। अब छियालीस में से इतना घटाना है तो पहले चार हटा दो तो बयालीस, फिर हटा दो तो इकतालीस पॉइंट जीरो सात परसेंट, ये ऐसे घटाना है। तो छियालीस में से पहले चार हटा लो तो बचा तुम्हारा बयालीस, फिर एक में से पॉइंट नाइन थ्री हटा दो तो पॉइंट जीरो सेवन, तो बचा इकतालीस पॉइंट जीरो सेवन परसेंट, है ना, ऐसे। अब जैसे मान लो एक और लेते हैं, अब मान लो यही तुम्हारा इस तरह दिया होता है साढ़े बारह परसेंट एंड ऐसे दिया होता सोलह सही दो बटा तीन, तो मूर्खता मत करना वहां पे कि इसी को भी यहाँ लगा रहे हैं, नहीं, ये फार्मूला तब लगाते हैं जब जो x and y जो नंबर हैं ये पूर्णांक हों, पूर्णांक समझते हो, जो दशमलव में ना हो या शांत दशमलव हो, दो में से एक हो सकता है। शांत दशमलव मतलब ऐसा ना हो अशांत है, बैठ ही नहीं पा रहा है, भागता जा रहा है, है ना, रुकता नहीं जो। तो ये तुम्हारा जो है सेवन बाई एट हो गया, आप जानते ही हो उसको एक बटा आठ कहते हैं, डिस्काउंट होगा तो सेवन बाई एट, और ये आपका एक बटा छः होता है तो आप जान गए होगे फाइव बाई सिक्स होता है। हल करोगे सात पचे पैंतीस हो गया, आठ छंग अड़तालीस हो गया, कितना डिस्काउंट हो गया, पाँच आठ पाँच तेरह हो गया, किस पर अड़तालीस। इस तरह आपको ये सवाल ऐसे लगाने हैं, कितना परसेंट है इसको हल कर लेना। तो डिस्काउंट के लिए आपको या तो रेशियो में बदल लेना वहाँ पर, या तो दो हो तो इफेक्टिव से लगा देना। बाकी और क्वेश्चन लेके मैं आऊँगा अगले पार्ट में। धन्यवाद।